शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें लोट्री वोट्री तो नहीं लगी है अरे ब्रवाजी आप आम खाईए ना गुठ्लियों के दाम क्यों पूछ रही है ऐसे भी भतिजत ने प्यार से खेला रहे तो आपको खा लेना चाहिए ऐसे सवाल जवाब नहीं करने चाहिए लो जी हम और सवाल मैंसे कल तो पूरे घर में मूलटका है घूंग रहा है आज अचानर कैसा क्या हो गया कि चहरे पे चार चान लग गया रहे हमें तो बता बता ना आदमी को खुश रहने के लिए और मिठाई खाने के लिए किसी मौकी की जरूरत थोड़ी होती है किस खुशी में इतनी मिठाईया आई है अरे पहले हाऊ तो सही अभी नहीं हाँ हाँ ये भी ठीक है पहले जाका ता तुम ताजा कावन निकाल कर आओ कि पुली स्टेशन में क्या हुआ तो मैं मिठाई हाजम नहीं होगी अब हम दीदू से मिलकर आते हैं अरे सुनू सरा संभलकर बना तुम्हारी बैंच रताना हब चताने के चकर में कहीं तूसरा थपड़ तुमें ना धर दे हमारा मतलब था कि हम चाहते हैं कान धरा पड़ा है कोई कहीं नहीं जाएगा अरे पर हमें जानना है कि दीदू नों बुलने को पहचाना या नहीं हरे नहीं पहचाना आपको कैसे पता दीदू ने आपको पताया है वो पर एक्चली अब क्या है कि वो एक दोस्त है मेरा वो पुलिस में है तो मैंने उससे ही पुछभाया था तो उसने पताया गुष्ण आत की कहानी, आज यहीं कहतम है। यह कहानी यहीं ऐसे खतम नहीं ही सबूँ है। अबै जी, शायद आपको यह लग रहा है कि कानपूर पुलिस के पास बहुत समय है। पर आपके केस के अलावा और भी क्राइम हो रहा है हैं कानपूर में। सर में समझता हूँ आप जो कहना चाहते हैं अगर आप समझते तो यहां पर नहीं आते हैं एक तुपने दियों से आप जिस गुंडे के पिछे पढ़े हुए थे जब वो हाथ आया तो आपके पत्म भी उसे पहचाने से इंकार कर दिया केस क्लोज हो गया और आप आप आएं सर मैं जानता हूँ आपने परी डूटी पुरी मानदारी से की है और मैं शुकर गुजार हूं सर आपका पर सर इसमें मेरी बीवी का कोई कसूर मी है मतलब? मतलब यह सर कि उन गुंडों ने उसे कॉल करके उसे धंकी दी थी मतलब आपको और पापा को कहीं बाहर जाने की जरूट नहीं है जरूट की सारी चीजे में ले आई हूँ अगर आपको किसी भी और चीज की जरूट हो तो प्लीज मुझे फोन कीजेगा बेटा वो सब तो ठीट है मजे सच सच बता की बात क्या है ममी सब ठीक है और अब कभी तो मेरी बात बिना सवाल जवाब के मान लिया कीजे अग्ता है आज हमारी बेटी का मूट भराब है मूट ठीक है ममी सॉरी मैंने आप से ऐसे बात की ममी मुझे आप लोगों की बहुत चिंदा होती है देखी अभी भी आपकी तबेर ठीक नहीं है और आप आराम भी नहीं कर रही है अरे बेटा दोनों बेटियों को ब्या दिया अब बस आराम ही आराम है और अब ओमर ढ़ल रही है तो यह सब तो चलता रहेगा कुछ ओमर ओमर नहीं हो रही है आपकी प्रॉब्लम यह है ना कि आप अपनी सहत का ध्यान ही नहीं रखती इसलिए पी तबेत हमेशा खराब होते रहती है श्रिटा दीदू पबलू कैसा है पबलू बढ़िया पढ़ाई कैसी चाल रही है स्कूल से कोई कंप्लेंट तो नहीं आरी ना तेरी दीदी दीवाली के छुटियों में पढ़ाई का नाम भी नहीं लेता अभी मैं खेलने जा रहा हूँ आप से आके मिलता बाई दीदू सुन तुम्हारी फैमिली अभी मौल से बाहार निकली है अगर तुमने प्रीज को कुछ भी सच बताया तो यहां से तो निकलेंगे पर फर नहीं पहुँच पाएंगे पबलू अब छुटियां चल रही है तो क्या हुआ प्रढ़ ही पूरी कर फिर घर पर ही रहके खेला तुर डीदी बीदी जी कुछ नहीं इस अच्छे माक्स लाने न और तु ने कहा था न कि तुघे साल ऐख चया है अगर इस बार तु अच्छे माक्स लेके आएगा तो मैं तुजे ऐ और शॉक्बित करूगी प्रॉमिस पक्का प्रॉमिस अभी अपने कमरे में जा और पढ़ाई पूरी कर ठीके दिदू बाई दिदू ही भगवान मेरे परिवार पर कोई आज मताने देना सर अप कानूमी तरीके से कुछ नहीं पर सकते पर सर प्रीस एक हैसान कर दीचे बस उस गुंडे का इटर्स देदीजी मुझे प्र अभैजीर सर में उस गुंडे के आपको सारी ख़बर देता रहूंगा सर में आपसे वादा करता हूं मैं और मेरी बीवी शृद्दा तुम्हों आपको पूरा साथ देंगे उसे पकड़ में में भाभी हमें लग रहा है आप पर भी संगत का अशर हो रहा है पहले तो आप खाना फेका नहीं करती थी क्यों करती है इसनी महिनत जब आपको पता है कि लोग बाहर से घाना खाकर आते अरे महरानी साहिपा अभी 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 स्पास से आई है और अभी चल दी है अपने फ्रेंड के घर जा रहे हैं आपको के तकलीफ नहीं नहीं हमें क्या तकलीफ होगी और अगर होगी भी तो तुम्हें उससे क्या पर पड़ता ममी जी राट को खाना हम घर पर ही आकर खाएंगे अरे सुनो तैसे हमें पता है कि तुम अपनी सहली से मिलने के रिए बली उताबली होए जा रही हो पर ज़रा ठहरो थोड़े हाथ पैट चला लो थोड़ा काम कर लो जो तो सोई घर से ना प्याज और पालक ली करो रहने दीजी कीरती हम कर लेंगे अब याप बैठिये क्यों इतना बहु को सर पे चड़ा ही है पहले से इतनी चड़ी हुए है तुम ने सुना नहीं हमने क्या कहा हम फिर से कह देते है कि रसोई घर से पालक और प्याज लेकर आओ और हाँ प्लेट भी लेकर आना वनना हम हमारी बात मानेगी तो फाएते में रहेगी या हुआ हुआ कुछ पता चला बोलिये ला कुछ पता चला उनका मिश्रधाग अद्रेस? अरे उन गुन्नों का अद्रेस है? पुलीस वालों तो बहुत मिननते करी मैंने, फिर जाके उनने अद्रेस दी है अब देखना, कॉलर से पकड़ के गसीड के लाओंगा उनको तुमारे पास अम दोनों मिलके उससे उलवाएंगे, कि किसने करवाया ये सब कुछ थैंक यू, आप मेरे लिए इतना सब कुछ कह रहे हैं शर्दा प्लीस, मैंने कहा था तुम्हे, मैं तुम्हारे साथ हाँ मैं उसके अड्रेस ते भी गया था पर ये दुआ जी को भीना हर मामले में टांग अडानी होती हैं जब मुखोलती हैं, कडवाई बोलती हैं पता नहीं हमारे पीछे क्यू पड़ी रहती हैं खुद में बैठके फ्रीका खाएंगी और यासे दिखाएंगी इसे पूरे घर की माल की नो पर हमें ग्यान देने चलियें ये, खा रखो ये सब कीरती, आते वापना प्लेट भी ले आना प्यास काटके क्या हम अपनी सर पे रखेंगे प्यास काटके काटके लाव कर दो प्यास काटके अग्यास अब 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 लेट हो रहे हैं, अब इतना सारा काम पहल गया, क्या करें? अब आरिटरेस भी गंदी हो गई, दाग लग जाएगा, अब हम ना पहले ड्रेस चेंज करके आते हैं, अब अरे तो बुगाजी बैठे होंगे, फिर पकड़ लेंगे, कि दर से जाएगा, फीचे के रास्ते से निकल जाते हैं, अरे कीरती कितना टाइम, अरे कहां चेले गए किरती, आप ऐसे गहर जिम्मदार कैसे हो सकते हैं, किसने कहा था आपको ऐसे हीरो बनने के लिए, कितने खतरनाक लोगें वो, आपको कुछ हो जाता है तो, चटाप, मैं ठीक हूँ, तुमें मेरे पे बहरोसा नहीं है क्या, और ऐसे भी वो एड़स पे मेले नहीं, तो फिर अब एक पाहन वाले का पता चला है, उसके बास अपकी खबर रहती है, उसकी दुकान पे गया था पर उसकी दुकान में बनती, कल फिर से जाओंगा, तो, बहुत जल्दी मिल जाएंगे श्वता, अंकल अंटी को कुछ नहीं होगा, और अवे गुंदो के पकड़े जाने से पहले बबलू को स्कूल खुल गए, तो मैं उसे रोज लेने और चोड़ने जाओंगा, ठीक है, तुम टेंचन मतलो, चोटा सा काम बोला था, प्याज पालक लाने के लिए, उसमें भी टाइम लगाएगी, इससे अच्छा तो इंसान खुडी कर ले, इसे अच्छा तो इनसान खुडी कर ले, इस तो तेल के से गिर किया, इस तो नाइजी की आवाज है ना? अब आपको आराम की जरूरते हैं, आप इन्हें बैट से नीचे मत उतरने दीजिएगा, क्योंकि शरीर का पूरा वजन इनके पैरों पे आएगा, और चोट को ठीक होने में मुश्कील होगी, और हां, हम एक्सरी पी करवा लेते हैं, जिससे पता चल जाएगा कि फैक्चर ह है या नहीं? अगर आपको कुछ कहना ही है, तो आप भावी से क्यों कह रहे है, आपकी लाडली बहु कीरती से कहिए ना, आखी तेल तो इसी ने गिराया था, इसी तुम पालक और प्याज लाने के लिए कहा था, वो तो तुम ला नहीं पाई, तेल गिरा दियो और भावी की ये हालत कर काम काज खतना तो आता है नहीं तुमें, बुआ जी, कौन सा हिंदी सेरियल देखते हैं आप, बताइए ना, क्योंकि आपकी हिसाब से तो बहु ने तेल गिराया, उस पे अपनी सास को गिराने की, हुमारी बहुत बड़ी साजिश होगी, है ना, तो बताइए ना, कौन सा स रितू, कीर्ती ने कुछ नहीं किया, वहां तेल पड़ा हुआ था और हमने ही नहीं देखा, और पाउ फिसल गया, कोई असा क्यों करेगा, पता नहीं, इस घर में सब को क्या हो रहा है, सब के पैर में ही चोट लग रही है, अब और किस के पैर में ही चोट लग गई? मुझे लगी है, ये देखो, मुझे लगी है, थोड़ी देर पहले तो अच्छी खासी चल फिर रही थी, कूद रही थी, अचानक तुम्हें क्या हो गया, सच में चोट लगी है, भावे, जाई जी, आराम से, बीगे, कितनी तकलीफ हो ही आपको, अब आप किसी भी काम को हा काम देना, हम ऐसे कैसे बैठे रह सकते हैं, अब इस बात पर कोई बहस नहीं होगी बस, अरे, काम नहीं करेंगे तो कैसे चलेगा, हम नहीं करेंगे तो और कौन करेगा, कैसी बाते कर रही है, बहु है, वो कर लेगे, आप उसे जिम्मेदारी देंगी नहीं तो वो करेंगी सब काम सबाल लेगा बेडा घरक अब तो होट्य का काम अजी हाँ जैसे की वो जोडु का गुलाम अपनी स्वीटू को काम करने देगा मम्मी पापा बिल्कुल सही कह रहा है हीजती सब समाल लेगा मम्मी का खयाल रखना और घर का काम वो दोनों कर लेगी इतना सब कुछ कीर्थी कैसे समालेगी भगवान का शुकर है की बच गया तू ऐसे तूफान मिल बनके कहां जा रही है कीर्थी आसपास देख के चला कर अच्छा सुन तूने नैना तैजी को चाय और नाश्ता दिया चाय नाश्ता हम करवा लेंगे प्लीज देदू आप अपने परिवार का चाय नाश्ता देखो ना और हमें आपको जवाब देनी के जरूरत नहीं है जब देखो इस घर में सब हमसे सवाल जवाब शुरू कर देते हैं पता नहीं क्यों कैसी बाते कर रहे हैं तो कीर्थी सिर्फ इतना ही तो पूछा ना कि तुन्हें ताय जी को नाश्ता दिया या नी उन्हें अभी तेरी जरूरत है उनका खयाल रखने के लिए और भी लोग है इस घर में सिर्फ हमारी जरूरत नहीं है पैसे भी कुछ लोग है इस घर में इनसे बस बखलोली करवालो यह तो बिना सोचे समझे कैसे कुछ भी पूल देती है कीर्थी तु इस घर की बहु है अपनी जिम्नदारियों से ऐसे भाग नहीं सकती है तू कीर्थी तेरी बड़ी बहन हुम है तुझे समझाने की कोशिश कर रही हूं इसलिए तो पूछ रही थी दीदू आपका जो यह भाषन है ना हमारे कानों में चुब रहा है ऐसा दिल कर रहना है की कानों में रूई डाल ले वैसे भी हम कॉलेज जा रहे हैं अब कॉलेज जाने के लिए भी क्या आपसे पॉमिशन लेनी पड़ेगी कीरती मेरी बात अभी खतम नहीं हुई है क्या बोलना है और आपको दीदू यह हमारे कॉलेज जाने पे आप पड़ लगा देंगी देख कीरती तू कॉलेज जा रही है अपने पढ़ाई के चिंता कर रही है यह बहुत अच्छी बात है लेकिन तू यह भी ध्यान रख कि नैना ताईजी की तबे तभी ठीक नहीं है उन्हें तेरी जरूरत है वो ऐसे घर का सारा काम अकेले नहीं मैनेज कर सकती है तू अकर बाहर जा रही है तो पूरे दिन का उनका इंतजाम करके जा कीरती, रितू कोई दो मिनिट आ सकता है क्या देख उनको तेरी जरूरत है वो बुला रही है प्लीज जा के उनकी हेल्प कर दे दीदू उन्होंने सिर्फ हमारा नाम ने लिया है किसी और का भी नाम लिया है वो देख लिये सिर्फ मैं अकेलिए नहीं हूँ यहां सब को समानने के लिए हम कॉलेज के लिए लेट हो रहे हैं, हम जा रहे हैं बाई आपको यह सब क्या करने की जरूरती और वो दवाए खाने का टाइम हो गया था लेकिन ग्लासी हाथ में नहीं आरा था अब आए का असली मजा तो रिटू का वीडियो कॉल? हे भगवान रिटू हमारे इतने पूरे दिन आगे यह आपको हमें नीचे से वीडियो कॉल करना पड़ा है भाभी आपके पूरे दिन की शुरुआत तो पूख चुकी है और उसका श्री गनिश आपकी फ्यारी समझतार कमाओ बहु ने कर दिया है ताई जी मैंने आपके लिए काड़ा बनाया है इसे पी लीजे आपको दर्ख में थोड़ा आराम मेलेगा देखा आपने है बसे कुछ भी गई है बाभी भगवान हर एक के नसीब पर ऐसी बहु लिक है शुद्धा आपके नसीब में तो है मगर आपके पस में नहीं कितनी बार आपने उसे कहा कि नाया कर यहां पर लेकिन वो आपकी बात मानती ही रही है बजाम बतमाने का बागी लेकिन इस परिवार की तरफ जो शुद्धा है वो आपकी बहु शुद्धा से छूटी नहीं पाती संभाले अपने बहु के ज़र बाई हलो हाँ वरुन जी हम आज आएंगे आप टेंशन क्यों ले रहे हैं तूरे दिन तो कहां थी आज पच्पन की तरह सवाल जवाब तू कर रही हैं हम कोई बच्चे हैं क्या कॉलेज गए थे हम और तू कॉलेज में बिजी थी हाँ तो और कहां बिजी होंगे हम तू डांस क्लास बेटी कीटी अपनी वक्ते कीटी सच बोल दे अब भैजी ने तुझे डांस क्लास से निकलते वे अपनी आखों से देखा है दीदू हमें जो सही लगेगा हम वही करेंगे तो फिर मैं भी अपनी मर्जी सही करूँगी जो भी करूँगी खिस्मत से टकराती उलजी लकीरों को सुलजहाती शद्धा की कहानी देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाएए शिमारू उमंग